Hello guys, welcome to M K S tutorials. आज से हम लोग vector calculus स्टार्ट करने वाले हैं। तो इसमें जो हम लोग पहले पढ़ने वाले हैं that is gradient, जिसको हम लोग we operator या फिर वेक्टर ऑपरेटर भी बोलते हैं। और उसको लिखते कैसे हैं, वी लिख के ऊपर उसको क्लोज कर लेते हैं, वी लिख के ऊपर उसको क्लोज करना है। तो बेसिकली देखो ये होता क्या है, ये होता क्या है, this is basically I cap d upon में d x plus j cap del upon में del y plus k cap del upon में डेल जेड। ठीक है, अब मान लो आपके पास कोई फंक्शन दिया है, बोला है कि ग्रेडियंट ऑफ that phi निकालना है। ठीक है, ठीक, ग्रेडियंट ऑफ फाई, फाई आपका क्या है, कोई भी एक आ, क्या बोलते हैं एक्सप्रेशन है मान लो आपके पास, है ना, कोई भी फंक्शन दिया हुआ है आपको। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे देखो, पहले पहले ग्रेडियंट को आप लिख लो पहले यहाँ पे I del upon में डेल एक्स प्लस जे, देखो कैप भी लगा सकते हो इसके ऊपर, ठीक है, मैं कैप नहीं लगा रहा हूँ, आप कैप भी लगा सकते हो यहाँ पे, प्लस के डेल अपॉन में डेल जेड, यहाँ पे लिखिए, इसको हम क्या करेंगे फाई से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये फाई जो है उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। और आगे जो है इस वीडियो में आपको एक क्वेश्चन भी बता दूंगा, सिंपल सा क्वेश्चन, जिससे आपको पूरा कॉन्सेप्ट मालूम पड़ जाएगा। That is I del phi upon में del x plus j del phi upon में del y plus k del phi upon में डेल जेड। ठीक है, तो इस टाइप से जो है हम लोग ग्रेडियंट ऑफ किसी फंक्शन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। तो let's suppose मैं आपको एक क्वेश्चन ले लेता हूँ। ठीक है, find gradient of x square y z. ठीक है, हमको क्या निकालना है, gradient of this function which is x square y z निकालना है। तो यहाँ पे देखो क्या होगा, solution gradient of x square y z equals to I del upon में del x plus j del upon में del y plus k del upon में डेल जेड। यहाँ पे लिखेंगे आप फंक्शन जो आपको दिया है एक्स स्क्वायर वाई जेड, इसको लिख लिए। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ब्रैकेट को ओपन कर लेंगे, सबको सभी में मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, I del upon में del x, this is x square y z. फिर हम क्या करेंगे, जे डेल अपॉन में डेल वाई, यहाँ हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर वाई जेड, फिर प्लस के डेल अपॉन में del z, we will write here x square y z. लिख लिए इसको। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, इसको अपन पार्शियल डिफरेंशिएट करेंगे with respect to x, with respect to y and with respect to z.
I, this will become two x y z. यहाँ बताओ क्या बनेगा, this is j, this will become x square z. यहाँ बताओ क्या होगा के, यहाँ बताओ क्या होगा तुम्हारा एक्स स्क्वायर वाई, ऐसा हो गया। तो हम क्या करेंगे इसको two x y z I plus x square z, यहाँ पे लिखेंगे जे प्लस, है ना, यहाँ पे लिखेंगे एक्स स्क्वायर वाई के। तो ये जो है अपना क्या है आंसर हो गया, because हम लोग ने क्या निकाला था ग्रेडियंट ऑफ this function, जो कि अपना ये आंसर है। तो इस वीडियो में बस इतना ही है। Thank you.